एपिसोड टू बर्बाद शहर से स्टार्ट होता है, जहां हम देखते हैं क्रोज ने कियानो, उसके पिता और बाकी सबको बंधक बनाकर उन्हें ब्राहटोक शहर लेकर जा रहे हैं। आगे दिखाते हैं क्रोज कियानो और उसके पिता को अलग अलग करके बस में ले जाते हैं। वापस गांव में दिखाते हैं लिव को होश आ गया। वह अपने घाव को कपड़ों से बांधती है और देखती है कि क्रोस ने उसके कबीले के सारे लोगों को मार दिया, पर उसके भाई और पिता कहीं दिखाई नहीं देते। यह देखकर वह काफ़ी दुखी हो जाती है और रोने लगती है। तभी उसे जंगल में क्रोस की आवाज़ें सुनाई देती है। वह तुरंत बगल में पड़े क्रॉसबो को उठाती है और उस आवाज़ का पीछा करती है। यहाँ उसे वही क्रोज मिलती है जिसने उसे चाकू मारा था। लिव इसको देखकर काफ़ी गुस्सा होती है और उसे तीर मारकर घायल कर देती है। फिर लिव उसे बंदी बनाकर अपने पिता और भाई के बारे में पूछती है कि क्रोज उन्हें लेकर कहाँ गए हैं। क्रोज कहती है, वह तुम्हारे भाई और पिता को ब्राहटोक शहर लेकर गए, इसलिए अब तुम अपने भाई और पिता को भूल जाओ, क्योंकि अब तुम उनसे कभी नहीं मिल सकती। तभी वहाँ पर सोल्जर डेविड आता है, जो क्रिम्सन कबीले का कमांडर होता है। वह लीफ को क्रोस को मारने से मना करता है और लीफ उसकी बात मान जाती है, लेकिन क्रोज डेविड को देखकर लीफ से कहती है कि तुम मुझे मार डालो, पर इनके हवाले मत करो। यहाँ एलिया उस क्यूब को ऑन करने की कोशिश करता है, पर क्यूब ऑन नहीं होता। लग रहा था जैसे क्यूब खराब हो गया हो। थोड़ी देर बाद हम एलिया को एक घर में जाते हुए देखते हैं, जहां उसे एक कमरे में कुछ टूल्स मिलते हैं। टूल्स की मदद से एलिया उस क्यूब को ठीक करने की कोशिश करता है। तभी दूसरे कमरे से कुछ आवाज़ें आती हैं। एलिया क्यूब को बैग में रखकर जैसे ही कमरे से बाहर देखता है, मूसा उसकी तरफ गन लेकर आ रहा है। एलिया तुरंत टेबल के नीचे छिप जाता है, लेकिन मूसा तब तक उसे देख चुका था। मूसा एलिया से कहता है कि मैं तुम्हें हानि नहीं पहुंचाऊंगा, तुम बाहर निकल सकते हो। फिर एलिया बाहर आता है, दोनों बातें करते हैं। मूसा एलिया को अपने काम के बारे में बताता है कि वह पुराने समय के इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट को इकट्ठा करता है। फिर एलिया क्यूब मूसा को देता है ठीक करने के लिए। मूसा क्यूब को ठीक करने का नाटक करता है और एलिया से बगल के कमरे में रखे टूल बॉक्स को लाने के लिए कहता है। और एलिया जैसे ही उस टूल बॉक्स को दूसरे कमरे में लेने जाता है, मूसा वहां से क्यूब लेकर भागने लगता है। एलिया मूसा का पीछा करता है, पर मूसा के पास वैन थी, इसलिए मूसा क्यूब को लेकर भागने में कामयाब हो जाता है। तभी वहां पर एक क्रोज आ जाता है जो एलिया का पीछा उस क्यूब के लिए कर रहा होता है। क्रोज एलिया को पकड़कर उससे क्यूब के बारे में पूछता है। एलिया उसे बताता है कि एक आदमी ने वह क्यूब उससे चोरी कर लिया है। यह सुनकर क्रोज बहुत गुस्सा होता है और उसे मारने जाता है। तभी वहाँ मूसा आता है और क्रोज को शूट कर देता है, जिससे क्रोज मर जाता है। तभी वहाँ कुछ और क्रोज आ जाते हैं।
एलिया मूसा के साथ वैन में बैठकर वहाँ से भागने लगता है। क्रोज इनका पीछा करते हैं, लेकिन ये दोनों क्रोज को पीछे छोड़कर आगे निकल जाते हैं। रास्ते में मूसा वैन रोककर क्यूब एलिया को वापस देता है, जिसे पाकर एलिया काफ़ी खुश होता है। फिर मूसा एलिया से कहता है कि नॉर्थ में कुछ लोग हैं जो अटलांटियन टेक्नोलॉजी के बदले बहुत सारा पैसा देंगे। हम इस क्यूब को रिपेयर करके उन्हें बेच देंगे और जो प्रॉफिट होगा फिफ्टी फिफ्टी बांट लेंगे। लेकिन एलिया क्यूब को बेचने से मना कर देता है और वह वैन से उतर कर जाने लगता है। मूसा उसको मनाने की कोशिश करता है और एलिया मान जाता है, पर एलिया की एक शर्त होती है कि वह इस क्यूब को तभी बेचेगा जब यह क्यूब पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। मूसा इसकी इस शर्त को मान लेता है और फिर दोनों वैन में बैठकर जाने लगते हैं। इधर लीफ को होश आता है और वह खुद को क्रिम्सन कबीले के आउटपोस्ट कैंप में पाती है और उसका घाव भी पूरी तरह से ठीक हो गया होता है। तभी वहाँ पर कमांडर डेविड आता है। वह लिव से पूछता है कि क्रोज ने क्यों तुम्हारे कबीले पर हमला किया। लिव बताती है कि उन्हें अटलांटियन पायलट चाहिए था, जिसका शिप जंगल में क्रैश हो गया था। कमांडर डेविड लिव से पूछता है कि क्या अटलांटियन पायलट के पास कोई क्यूब था? लिव कहती है नहीं। फिर डेविड पूछता है कि उसका एयरक्राफ्ट किस जगह पर क्रैश हुआ था। लिव बताती है कि वह एयरक्राफ्ट नॉर्थ फॉरेस्ट के साइड क्रैश हुआ था। कमांडर डेविड उससे कहता है कि तुम यहाँ पर सेफ हो, तुम जब तक चाहो तब तक यहाँ रह सकती हो। लेकिन लिव को अपने भाई और अपने पिता को ढूंढना था, इसलिए वह कमांडर डेविड से ब्राहटोक शहर का पता पूछती है, क्योंकि क्रोज ने उसके भाई, पिता और कुछ ओरिजिनिस को बंदी बनाकर ब्राहटोक शहर लेकर गए हुए हैं। कमांडर उसे बताता है कि ब्राहटोक शहर एक किले की तरह है, वहाँ पर कोई नहीं जा सकता, क्योंकि शहर के चारों तरफ़ गार्ड और स्नाइपर चौबीसों घंटे मौजूद रहते हैं और वह शहर पूरी तरह से बैरिकेटेड है। आज तक हमें भी उस शहर में जाने का रास्ता नहीं मिला। आगे कमांडर कहता है, इसलिए हमने उस क्रॉस को ज़िंदा पकड़ा है, जिससे हमें उस शहर में जाने का रास्ता मिल सके, लेकिन वह क्रॉस कुछ बताने को तैयार नहीं है। लीव भी उस क्रॉस से मिलना चाहती है, शायद लीव उससे कुछ इन्फॉर्मेशन निकाल सके, इसलिए कमांडर डेविड उसको क्रॉस के पास लेके जाता है, जहाँ हम देखते हैं क्रिम्सन ने क्रॉस को एक बड़े से पिंजड़े में बंद करके रखा हुआ है। फिर कमांडर वहाँ से चला जाता है। यहाँ लीव क्रो से ब्राहटोक जाने का रास्ता पूछती है। क्रोस कहती है कि तुम कभी भी अकेले ब्राहटोक शहर नहीं पहुँच पाओगे। दरअसल दोस्तों, ब्राहटोक शहर क्रोस कबीले का घर होता है, इसलिए वहाँ सिर्फ़ क्रोज या फिर क्रोस के साथ उनके स्लेब जा सकते हैं। इसलिए वह क्रोस के साथ एक डील करती है कि वह क्रोस को यहाँ से बाहर निकालेगी, बदले में वह लीफ को अपना स्लैब बनाकर ब्राहटोक शहर लेकर जाएगी। क्रोस भी इस डील को एक्सेप्ट कर लेती है और एपिसोड टू इधर ही खत्म हो जाता है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।